आजकल YouTube की दुनिया में काफ़ी सारी शॉकिंग खबरें सामने आ रही हैं, जिनमें से एक Sapna Chaudhary के बारे में है। जो लोग Sapna Chaudhary को नहीं जानते, उनको बता दें कि Sapna Chaudhary और उनका परिवार YouTube में एक जाना माना नाम है। Sapna Chaudhary के पहले पति, जिनका नाम सूरज सिंह जाट या सूरज चौधरी था, the rott नाम का एक यूट्यूब चैनल चलाते थे, जिसमें वो अपने डॉग्स, जो कि रॉटवाइलर ब्रीड के डॉग्स हैं, उनके बारे में वीडियो पोस्ट करते थे। धीरे-धीरे इसी चैनल पर डॉग्स के साथ उन्होंने अपनी फैमिली के बारे में भी दिखाना शुरू कर दिया। चैनल अच्छा परफॉर्म कर रहा था और उसी दौरान Sapna, जो कि उनकी वाइफ थी, उन्होंने अपना नया vlogging channel the snappy girls बनाया। Suraj और उनकी फैमिली शिवपुरी, जो कि मध्य प्रदेश में है और ग्वालियर के पास है, वहाँ के रहने वाले हैं। मई 2020 में कोविड के दौरान Sapna को अपने पहले पति यानी कि Suraj को खोना पड़ा। Suraj की मौत का कारण कोविड ही बताया गया। उस वक्त Sapna और Suraj की चार महीने की छोटी बेटी भी थी। Sapna के साथ ये सब होना काफ़ी शॉकिंग और अनफॉर्चुनेट था। इसके बाद इन्होंने अपने आप को संभाला और धीरे-धीरे ज़िंदगी नॉर्मल होने लगी। ये अपने फैमिली व्लॉग्स डालते रहे। फिर डेढ़ साल बाद Sapna और उनकी फैमिली ने Sapna की दोबारा शादी करने का फैसला लिया और शादी उनके देवर यानी कि उनके पति के छोटे भाई से कराई गई। शादी दिसंबर 2021 में हुई। कई लोगों ने इस तरह के रिश्तों को पसंद किया, कई लोगों ने नहीं किया। शादी के पहले Sapna के चैनल का कमेंट सेक्शन भी इन्हीं बातों से भरा रहता कि आप Rajveer से शादी कर लें। कुछ लोग सहमति जताते, कुछ नहीं। शादी के बाद भी लोग अच्छी बुरी हर तरह की बातें करते थे, लेकिन जिसकी ज़िंदगी है उसे ही इस तरह के फैसले लेने का हक होना चाहिए। जब Sapna के पहले पति की मृत्यु हुई तो वो केवल 21-22 साल की थी। इतनी कम उम्र में इस तरह का हादसा होने के बाद हर इंसान को दूसरा मौका मिलना चाहिए। शादी के बाद Sapna, Rajveer और उनका परिवार खुश था। दूसरी शादी के एक साल बाद दिसंबर 2022 में Sapna ने अपनी दूसरी बेटी को जन्म दिया। परिवार खुश था। सब धीरे-धीरे पुराने गमों से बाहर आने लगे थे कि अचानक दूसरी बेटी के जन्म के लगभग चार पाँच महीने बाद इनके दूसरे पति Rajveer की भी एक सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो गई। कोइंसिडेंस की बात यह है कि इनके पिछले पति की मृत्यु भी मई में हुई और दूसरे की भी। जब पहले पति की मृत्यु हुई थी तब Sapna और Suraj की बेटी चार महीने की थी और जब Sapna के दूसरे पति Rajveer की मृत्यु हुई तब भी Sapna और Rajveer की बेटी चार महीने की ही थी। Sapna ने तो अपने दोनों पति खोए, साथ ही Sapna के सास ससुर जिनके दो बेटे थे उन पर क्या बीत रही होगी। कैसे थोड़े से ही समय में एक परिवार ने दो बेटों को और एक पत्नी ने दो पतियों को खो दिया। एक बार इस तरह की परिस्थिति से अपने आप को निकालना मुश्किल था, लेकिन अगर ज़िंदगी आपको बार-बार उसी मकाम पर लाए तो आप क्या करेंगे? इस वीडियो के माध्यम से हम Sapna के पति को श्रद्धांजलि देते हैं और आशा करते हैं उनके और उनके परिवार के बेहतर भविष्य की। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।